जिले में कृषि क्षेत्र में पारंपरिक खेती पर किसान निर्भर है। नए परिवर्तनों की कमी है। भारी नुकसान के बावजूद किसान पारंपरिक फसलों को पसंद करते हैं। कुछ किसान नई चीजों के साथ प्रयोग कर रहे हैं, उसके फायदे भी देखे गए हैं।
ऐसे ही राजुरा के किसान कवाडू बोध ने पारंपरिक खेती के साथ साथ ड्रैगन फ्रूट की खेती कर सबको चौंका दिया। कवडू बोधे वेस्टर्न कोल फील्ड्स लिमिटेड में कार्यरत हैं। उनके पास दो एकड़ खेत है। 2017 में जब वह सेवानिवृत्त हुए तो उन्होंने कुछ अलग करने का फैसला किया। पास के दो एकड़ में से एक पर ड्रैगन फ्रूट की खेती करने का फैसला किया। औषधीय गुणों के कारण इस फल की बाजार में काफी मांग है, लेकिन सवाल यह था कि क्या चंद्रपुर जैसे गर्म इलाकों में इसका फल मिलेगा। इसके लिए उन्होंने कृषि विभाग और इस फल की खेती का अध्ययन किया। उनके ग्राम सेवक पुत्र रवि ने भी इस काम में मदद की और 2018 में ड्रैगन फ्रूट लगाया। लागत की तुलना में लाभ ज्यादा होता है। बाजार में इसकी कीमत दो सौ रुपये से दो सौ पचास रुपये प्रति किलोग्राम है और अकेले चंद्रपुर जिले में इसकी अधिक मांग है। इससे बाजार का मार्ग भी प्रशस्त हुआ। ड्रैगन फ्रूट की खेती जिले के लिए एक नया और पहला प्रयोग है। उनकी सफलता दूसरों के लिए भी प्रेरणा बन रही है।
आम्ही यापूर्वी ए अशी जुनी शेती करत होतो जु आपलं धान लागवड. त्याच्यामध्ये ते आम्हाला फायदा नव्हता. ते धान खूप पाऊस पडला की पडून जायचे, नुकसान व्हायची, धान उत्पन्न व्हायचं नाही. मग आम्हाला अचानक मी यूट्यूब बघत असताना लक्षात आलं की हे इथे एक ड्रॅगन फ्रूटची शेती ही व्हिएतनामची वगैरे आहे. तर ते फळ पाहिलं आणि त्या लागवडीची पद्धत वगैरे पाहिली. त्यानुसार मग आम्ही मुलाला सांगितलं, माझा मुलगा आहे, तर त्यांना सांगितल्यानंतर त्याने मान्य केलं की ठीक आहे, आपणही लावून बघू. तर एक एकर मी ड्रॅगन फ्रूटची शेती लावली आणि ते पाच लाख रुपये मला खर्च आला. त्यामध्ये पूर्ण हे तार कंपाऊंड, बाकी पोल, हे सर्व प्रत्येक झाडाला पोल, चार पौधे असे एका झाडाला लावत आम्ही हे काम केलं आत्तापर्यंत. आणि तीन वर्ष झाले मला फळ पीक भेटायला लागलं.